तो दोस्तों, bihar police fireman का रिजल्ट जारी हो चुका और बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके कि अच्छे नंबर होने के बावजूद उनका सिलेक्शन नहीं हो पाया है और वे सभी कैंडिडेट जानना चाहते हैं कि आखिर कट ऑफ कितना गया है। तो इस वीडियो में आप सभी को कट ऑफ के बारे में जानकारी देने वाले हैं कि bihar police fireman का कट ऑफ मेल और फीमेल कैटेगरी वाइज कितना गया होगा। साथ ही आप सभी को पता है कि bihar police fireman का एग्जाम टोटल दो शिफ्टों में लिया गया था, तो इसके बारे में भी जानने वाले हैं कि किस प्रकार से फर्स्ट शिफ्ट वाले को नुकसान हुआ, वहीं सेकेंड शिफ्ट वाले को फायदा हुआ, इसके बारे में भी आप सभी को सारी जानकारी मिलने वाली, इसलिए आप सभी वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि किस प्रकार से फर्स्ट शिफ्ट वाले को नुकसान हुआ, वहीं सेकंड शिफ्ट वाले को फायदा हुआ है। तो आप सभी को पता है कि bihar police fireman का एग्जाम सत्ताईस तीन दो हज़ार बाईस यानी कि सत्ताईस मार्च को टोटल दो शिफ्टों में लिया गया था और एग्जाम किस सेंटर पर लिया जाना था, किस सेंटर पर कितने कैंडिडेट का एग्जाम लिया जाना था, इसके बारे में जानकारी सी एस बी सी द्वारा ऑफिशियल साइट पर दी गई थी। अभी भी आप सभी को ये P D F C S B C के ऑफिशियल साइट पर देखने को मिल जाएगा। तो फर्स्ट शिफ्ट वाले जितने भी कैंडिडेट थे उन सभी का रोल नंबर सोलह से शुरू हो रहा था, यानी कि सोलह से शुरू होने वाले जितने भी रोल नंबर थे वे सभी फर्स्ट शिफ्ट वाले कैंडिडेट थे। उसके बाद इवनिंग शिफ्ट यानी कि सेकेंड शिफ्ट वाले कैंडिडेट का रोल नंबर छब्बीस से शुरू हो रहा था। छब्बीस से शुरू होने वाले जितने भी रोल नंबर थे सभी सेकेंड शिफ्ट वाले कैंडिडेट थे। तो रिजल्ट में भी आप सभी को सोलह से शुरू होने वाले जितने भी रोल नंबर मिलेंगे सभी फर्स्ट शिफ्ट वाले कैंडिडेट के रोल नंबर है। उसी तरह रिजल्ट में आप सभी को छब्बीस से शुरू होने वाले जितने भी रोल नंबर मिलेंगे ये सभी सेकेंड शिफ्ट वाले कैंडिडेट है। उसके बाद फर्स्ट शिफ्ट में भी टोटल पाँच सौ छियानवे सेंटर बनाए गए थे, वहीं सेकेंड शिफ्ट में भी टोटल पाँच सौ छियानवे सेंटर बनाए गए थे। इसके अनुसार देखें तो दोनों शिफ्ट में कैंडिडेट की संख्या लगभग समान होगी। उसके बाद टोटल रिजल्ट आप सभी ने देखा होगा कि टोटल ग्यारह हजार नौ सौ एक कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए हुआ है। वहीं फर्स्ट शिफ्ट में देखें तो फर्स्ट शिफ्ट में टोटल पाँच हज़ार पचहत्तर कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए हुआ है। वहीं सेकेंड शिफ्ट में देखें तो सेकेंड शिफ्ट में टोटल अड़सठ सौ छब्बीस कैंडिडेट का सिलेक्शन फिजिकल के लिए हुआ है। फर्स्ट शिफ्ट और सेकेंड शिफ्ट के रिजल्ट में आप सभी अंतर देख सकते हैं कि फर्स्ट शिफ्ट और सेकेंड शिफ्ट के रिजल्ट में लगभग अट्ठारह सौ का अंतर है, यानी कि फर्स्ट शिफ्ट की तुलना में सेकेंड शिफ्ट में लगभग अट्ठारह सौ अधिक कैंडिडेट पास हुए हैं। तो फर्स्ट शिफ्ट और सेकेंड शिफ्ट में आप सभी ने देखा कि रिजल्ट में कितना अंतर है, जबकि दोनों शिफ्ट में कैंडिडेट की संख्या लगभग समान है। और इसी तरह का हाल biharpolice कांस्टेबल के चौरासी सौ पंद्रह पोस्ट के रिजल्ट में देखने को मिला था। चौरासी सौ पंद्रह पोस्ट का एग्जाम टोटल चार शिफ्टों में हुआ था और चारों शिफ्टों के रिजल्ट में बहुत ही ज़्यादा अंतर देखने को मिला था। तो आप सभी देख सकते हैं कि किस प्रकार से फर्स्ट शिफ्ट वाले को नुकसान हुआ है, सेकेंड शिफ्ट वाले को फायदा हुआ है। तो अब चलिए कट ऑफ के बारे में जानते हैं कि bihar police fireman का मेल और फीमेल का कैटेगरी वाइज कट ऑफ कितना गया होगा। तो सी एस बी सी आयोग द्वारा कट ऑफ तो नहीं बताया गया, लेकिन कैंडिडेट के कमेंट के आधार पर कट ऑफ का पता लगाया जा सकता है। तो आप सभी देख सकते हैं कि ये दोनों फीमेल कैंडिडेट हैं, जिसमें कि जनरल में एक कैंडिडेट का पचहत्तर में रिजल्ट हुआ है, वहीं ओबीसी में यानी कि बीसी में एक कैंडिडेट का सत्तर में रिजल्ट हुआ है। इसी तरह से आप सभी एक और फीमेल कैंडिडेट का देख सकते हैं कि ये फीमेल कैंडिडेट ओबीसी कैटेगरी से हैं, जिनका कि इकहत्तर नंबर होने पर इनका सिलेक्शन हो गया है। उसके बाद फीमेल में ही ईबीसी में आप सभी देख सकते हैं कि इनका बहत्तर नंबर होने पर इनका फिजिकल के लिए सिलेक्शन हो गया है। उसके बाद फीमेल में ही ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आप सभी देख सकते हैं कि इनका चौंसठ नंबर होने पर इनका फिजिकल के लिए सिलेक्शन हो गया है। अगर कैंडिडेट के द्वारा सही कमेंट किया गया है तो उसके आधार पर फीमेल कैंडिडेट का कट ऑफ देखें तो जनरल फीमेल का कट ऑफ पचहत्तर से कम गया होगा, लेकिन पचहत्तर से अधिक नहीं गया होगा। उसके बाद बीसी की बात करें तो बीसी का कट ऑफ सत्तर गया होगा, लेकिन सत्तर से अधिक नहीं गया होगा। ईबीसी की बात करें तो ईबीसी का कट ऑफ अड़सठ गया होगा, लेकिन अड़सठ से अधिक नहीं गया होगा। एससी की बात करें तो एससी का कट ऑफ पैंसठ से कम गया होगा, लेकिन पैंसठ से अधिक कट ऑफ नहीं गया होगा। एसटी की बात करें तो एसटी का कट ऑफ साठ गया होगा, लेकिन साठ से अधिक नहीं गया होगा। वहीं ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ चौंसठ गया होगा, लेकिन चौंसठ से कट ऑफ अधिक नहीं गया होगा। अगर मेल कैंडिडेट का बात करें यानी कि मेल कैंडिडेट का कट ऑफ कितना गया है तो मेल में सिलेक्ट कैंडिडेट में से बहुत ही कम कैंडिडेट का कमेंट मिला है, ना के बराबर कैंडिडेट का ही मेल में कमेंट मिला है। लेकिन फीमेल के कट ऑफ से देखा जाता है कि फीमेल के कट ऑफ से मेल का कट ऑफ मिनिमम पंद्रह नंबर अधिक ही रहता है। बिहार में अधिकतर देखा जाता है कि फीमेल के कट ऑफ से मेल का कट ऑफ मिनिमम पंद्रह नंबर अधिक ही देखने को मिलता है। इसके आधार पर मेल का कट ऑफ देखें यानी कि मेल का कट ऑफ कितना गया होगा तो सबसे पहले जनरल मेल की बात करें तो जनरल मेल का कट ऑफ नब्बे के आसपास गया होगा। बीसी मेल की बात करें तो बीसी मेल का कट ऑफ सतासी के आसपास गया होगा। ईबीसी मेल की बात करें तो ईबीसी मेल का कट ऑफ चौरासी के आसपास गया होगा। एससी मेल की बात करें तो एससी मेल का कट ऑफ अस्सी के आसपास गया होगा। एसटी मेल की बात करें तो एसटी मेल का कट ऑफ छिहत्तर के आसपास गया होगा। ईडब्ल्यूएस मेल की बात करें तो ईडब्ल्यूएस मेल का कट ऑफ तिरासी के आसपास गया होगा। तो मेल और फीमेल का कमेंट के आधार पर कैटेगरी वाइज कट ऑफ इतना ही गया होगा। अगर आपके इससे अधिक नंबर होने के बावजूद आपका सिलेक्शन नहीं हो पाया है तो हो सकता है कि आप सभी ने ओएमआर भरने में कोई गलती की होगी। तो इससे अधिक नंबर होने के बावजूद अगर आपका सिलेक्शन नहीं हो पाया तो हो सकता है कि आपने ओएमआर भरने में गलती की होगी, जिसके कारण आपका रिजल्ट नहीं आया होगा। तो आप सभी ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि आपके इतने नंबर होने पर या इससे अधिक नंबर होने पर सिलेक्शन हुआ है या नहीं। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। bihar police fireman भर्ती के रिलेटेड जैसे को लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।